Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस वीडियो में हम delhi university के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए Research Methodology के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो जनरली आपको पूछे ही जाते हैं। सो, मैं ये बता रही हूँ आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है आज का हमारा, जिसमें आपको जो मैंने यहाँ पर एमसीक्यू सॉल्व करवाया है, जनरली आपको पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इन क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन जनरली आपको एग्जामिनेशन में पूछा ही जाएगा। अच्छे तरीके से आपको ये वीडियो देखना है, सारे एमसीक्यूज को सॉल्व कर लेना है। अगर आपके जो भी डाउट्स है, आपके जो भी क्वेश्चंस हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अब जैसे कि आपको पता है delhi university के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के एप्लीकेशन फॉर्म की जो लास्ट डेट थी वो जा चुकी है, जो कि थी टेंथ ऑफ जुलाई 2022। तो जल्द से जल्द अभी चांसेस है कि आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन की डेट्स आ सकती है, तो उसके लिए आपको प्रिपरेशन जल्द से जल्द स्टार्ट कर देनी है। जैसे कि आपको पता है डीयू यूनिवर्सिटी के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जो आपका पार्ट वन होता है, जो Paper 1 होता है, ये Research Methodology होता है, जो कि हर एक कैंडिडेट के लिए कॉमन होता है। तो मैं आपको बता दूं, Research Methodology पर हमने आपके लिए कोर्स लेकर आए हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जिसमें हम आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं। आपको पूरा सिलेबस यहाँ पर हम कवर करते हैं वीडियो लेक्चर्स में, जो कि आपके थ्योरी और एमसीक्यूज दोनों वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं। थ्योरी से पहले हम आपके कॉन्सेप्ट्स को बिल्ड करवाते हैं एंड then MCQs में हम आपको ट्रिक्स बताते हैं कि किस तरीके से आपको ट्रिक्स यूज करना है। उसी तरीके से नोट्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं, काफी सिंपलेस्ट लैंग्वेज में नोट्स आपके इंटरव्यू के लिए भी बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं notes. Then mock test, total ten mock test provide कर रहे हैं, तो उस तरीके से आपके 400 क्वेश्चंस हम मॉक टेस्ट में कवर करते हैं। And then finally 1500 plus MCQs revision PDF, जो कि आपका रिवीजन का काम करती है। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, 100% गारंटी के साथ हम आपको ये कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको पास करवा करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी होगी, हम आपको पास करवाएंगे, हम आपको टाइम टू टाइम गाइड करते रहते हैं। तो आपको याद रखना है, आपको ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए जल्द से जल्द आपको प्रिपरेशंस को स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के लिए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है, उस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो, जिसके लिंक मैंने आपके साथ comment section as well as description box में भी शेयर कर रखी है। So that's it and let's begin with the video. तो एक बार ये एमसीक्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अच्छे तरीके से हमारे कंटेंट जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं, जो स्टडी मटेरियल हम आपको प्रोवाइड करते हैं, उसके बारे में एक बार मैं आपको फटाक से बता दूं कि हमारे इस कोर्स में हम आपको video lectures, mock test, notes provide करते हैं और 1500 प्लस एमसीक्यूज रिवीजन पीडीएफ। ये सारा जो कंटेंट आप देख रहे हो स्क्रीन पर, ये आपको एक ही जगह मिलेगा। कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इंटरनेट से स्टडी मटेरियल रिफर करते हैं। सो इंटरनेट पे जो लैंग्वेज यूज करी जाती है, बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज करी जाती है, जिससे कि आपको समझ नहीं आता है क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से ये जो कंटेंट है आपको किस तरीके से रीड करना है, कितना कंटेंट आपको फॉलो करना है। क्योंकि हम हमारे कोर्स में आपको बताते हैं आपको कितना स्टडी मटेरियल यूज करना है, बहुत ज्यादा भी नहीं आपको पढ़ना है, बहुत कम भी नहीं, आपको जितना सफिशिएंट है आपके स्टडी के लिए उतना आपको पढ़ना है। सो, हमारे कोर्स में हम आपको गाइड करते रहते हैं कि किस तरीके से आपको किस टॉपिक पर ज्यादा फोकस रहना है, कहाँ से ज्यादा क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, ये सारी चीजें हमारे कोर्स में हम आपको बताते हैं। सो, हमारा ये जो कोर्स है हम आपको गारंटी के साथ कहते हैं कि हमारे इसी कोर्स से आपको एग्जाम में 30 से 35 क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाएंगे। तो जल्द से जल्द आपको कोर्स को परचेस करना है। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर ये जो नंबर नजर आ रहा है इस पर व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। याद रखिएगा नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा और आप हमारे इस ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है। So that's it and let's begin with the MCQs.
First question, preliminary data collection is a part of. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि प्रिलिमिनरी डेटा कलेक्शन आपकी कौन से रिसर्च का पार्ट होती है। अब प्रिलिमिनरी डेटा कलेक्शन क्या होता है? आप मान लीजिए आप किसी टॉपिक पर आप रिसर्च कर रहे हो, आपका जो भी टॉपिक है उस पर आप रिसर्च करते हो, तो आप किसी भी टॉपिक पर अगर रिसर्च करते हो तो पहले कुछ इंफॉर्मेशन पहले आप कलेक्ट करते हो, एक प्रिलिमिनरी मतलब थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश करते हो, उस टॉपिक के बारे में जानते हो, उस टॉपिक को एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हो और उस रिसर्च में आप थोड़ा बहुत डेटा कलेक्ट कर लेते हो। यहाँ वहाँ से आपको जिस जगह से डेटा मिल रहा है आप वहां से डेटा कलेक्ट करते हो। तो उसे ही हम कहते हैं प्रिलिमिनरी डेटा कलेक्शन। अब हमें फाइंड आउट करने के प्रिलिमिनरी डेटा कलेक्शन कौन से रिसर्च का पार्ट होती है। अब वन बाय वन हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A descriptive research. Descriptive research क्या होती है? याद रखिएगा डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप कोई डेटा कलेक्ट नहीं करते हो, बल्कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आपके पास डेटा ऑलरेडी, इंफॉर्मेशन आपके पास ऑलरेडी प्रेजेंट होती है। आप बस उस इंफॉर्मेशन को और उस फेनोमेना को एज इट इज डिस्क्राइब करते हो। यहाँ पर आप कोई डेटा कलेक्ट नहीं करते हो। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B applied research. Applied research में क्या होता है? अगेन अप्लाइड रिसर्च में आपके पास थियोरीज ऑलरेडी अवेलेबल होती है, उसी थ्योरीज का उसी इंफॉर्मेशन का यूज कर कर आप किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। सो अप्लाइड रिसर्च में आप कोई डेटा कलेक्ट नहीं करते, बस आप कोई प्रॉब्लम को जो कि स्पेसिफिक प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करते हो। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C explanatory research. Explanatory research में भी आपके पास ऑलरेडी फेनोमेना अवेलेबल होता है, ऑलरेडी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, आप उसी फेनोमेना को एज इट इज एक्सप्लेन करते हो, उसी फेनोमेना का यूज करते हुए उस फेनोमेना को आप एक्सप्लेन करते हो। सो एक्सप्लेनेटरी रिसर्च में भी आप कोई डेटा कलेक्ट नहीं करते हो। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D exploratory research. Exploratory research ऐसी रिसर्च होती है जिसमें आप डेटा कलेक्ट करते हो। एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में आप किसी भी, अगर आप कोई टॉपिक है, कोई आपकी प्रॉब्लम है जिस पे आप रिसर्च कर रहे हो, तो पहले आप एक्सप्लोरेटरी रिसर्च परफॉर्म करते हो, उस टॉपिक को जानने की कोशिश करते हो, उस टॉपिक को एक्सप्लोर करने की, उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हो, उसके बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन गेन करते हो, थोड़ी बहुत डेटा कलेक्ट करते हो। तो एक्सप्लोरेटरी रिसर्च वो रिसर्च होती है जिसमें आप डेटा कलेक्ट करते हो, प्रिलिमिनरी डेटा कलेक्ट करते हो। दैट्स वाई आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, exploratory research. Next, लिटरेचर रिव्यू रिक्वायर्स, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि लिटरेचर रिव्यू क्या क्या रिक्वायर होता है। लिटरेचर रिव्यू जब आप देखते हो, लिखते हो आप, तो उसमें क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती है, क्या क्या उसमें रिक्वायरमेंट होते हैं। अब लिटरेचर रिव्यू क्या होता है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। लिटरेचर रिव्यू आप किसी भी टॉपिक का जिसमें आप रिसर्च करो तो किसी भी टॉपिक का एक ओवरव्यू होता है। ये एक ओवरव्यू होता है, ये बताता है कि आपका जो टॉपिक है किस टॉपिक पर कौन सा कौन सा रिसर्चर ने रिसर्च की है, कौन सी कौन सी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, क्या क्या उन्होंने रिसर्च करा है, वो सारे चीज़ें लिखा होता है आपके लिटरेचर रिव्यू में। आप वहाँ पर मेंशन करते हो जो भी पुराने रिसर्चर ने जिस टॉपिक पर रिसर्च किया होगा वो सारी चीज़ें आप मेंशन करते हो लिटरेचर रिव्यू में। सो लिटरेचर रिव्यू एक तरीके से आपके जो टॉपिक है जिस पर आप रिसर्च कर रहे हो उसका ओवरव्यू हो जाता है। अब लिटरेचर रिव्यू में क्या क्या रिक्वायर होते हैं, planning. So yes, literature review में प्लानिंग इन्वॉल्व होती है। आप बताते हो किस तरीके से लिखना है, कैसे लिखना है, कौन से रिसर्चर ने, आप लिटरेचर रिव्यू में ये देखते हैं कौन से रिसर्चर ने उस टॉपिक पर रिसर्च की है, कौन से रिसर्चर ने क्या क्या मेंशन किया है, फिर उस तरीके से आप प्लानिंग करते हो तो अच्छा ठीक है फिर मैं इस टॉपिक पर आगे रिसर्च कर सकता हूँ, तो उस तरीके से आप टॉपिक चूज करते हो। So planning is must in literature review. Then option B, good writing. Yes, आपको जब आप लिटरेचर रिव्यू लिखते हो तो आपको एक अच्छी राइटिंग में लिखना चाहिए ताकि दूसरे लोग उसको समझ सके। आपको एक अच्छी हैंड राइटिंग में लिखना चाहिए ताकि कोई और रिसर्च हो, कोई और कोई और रीडर्स अगर रीड करे तो उनको समझ में आ जाए content easily. Then option C, lot of rewriting. Yes, अगर आप लिटरेचर रिव्यू लिखते हो तो आप रीराइट करते हो बार बार उस कंटेंट को और अच्छी तरीके से और अच्छा बनाने की कोशिश करते हो ताकि वो कंटेंट अच्छा हो जाए और दूसरे लोग उसको इजीली यूज कर सके और आगे फर्दर रिसर्च कर सके। तो planning, good writing and lot of rewriting, ये तीनों भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। दैट्स वाई पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, all the above. Next, taking the idea that the more under stress a person is, the more he is depressed, वो would be the correct hypothesis. इस क्वेश्चन में हमें एक एग्जाम्पल गिवन है, हमें फाइंड आउट करना है कि इस एग्जाम्पल का करेक्ट हाइपोथेसिस क्या होगा। अब एग्जाम्पल क्या गिवन है, more under stress a person is more he is depressed, मतलब जितना ज्यादा एक पर्सन एक स्ट्रेस में होगा उतना ज्यादा वो डिप्रेस भी होगा। सो, यहाँ पर आप देख रहे हो स्ट्रेस एंड डिप्रेस्ड, यहाँ पर जितना ज्यादा आप स्ट्रेस लोगे उतना ज्यादा आप डिप्रेस्ड भी होगे। मतलब यहाँ पर आपको दो वेरिएबल गिवन है, स्ट्रेस्ड एंड डिप्रेस्ड, दोनों भी कैसे हैं, पॉजिटिवली एक दूसरे से लिंक्ड है। जितना ज्यादा आप स्ट्रेस लेने लगोगे उतना ही ज्यादा आपको डिप्रेस्ड होगा। अब हमें ये बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा और कौन सा करेक्ट हाइपोथेसिस होगा इस एग्जाम्पल का, हमें ये फाइंड आउट करना है। सो वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। Option A, people under more stress are likely to be less depressed, मतलब जितना ज्यादा मोर स्ट्रेस होगा उतना कम लेस डिप्रेस होगा, ये ऑप्शन ऐसा बता रहा है। सो ये तो ऑब्वियसली इनकरेक्ट है क्योंकि जितना मोर स्ट्रेस होगा उतना ही ज्यादा आपका डिप्रेस भी होगा। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा।
ये आपकी करेक्ट हाइपोथेसिस नहीं हो जाएगी। Then option B, greater stress is associated with low level of depression. मतलब ये भी ऑप्शन वही बता रहा है, सेम मीनिंग है ऑप्शन ए और बी का भी। ये भी ऑप्शन ये बता रहा है कि जितना ज्यादा आप स्ट्रेस लोगे उतना ही कम आपका डिप्रेशन होगा, ऐसा नहीं बता रहा है। क्वेश्चन तो ये बोल रहा है, एग्जाम्पल तो यही बोल रहा है, जितना ज्यादा आप स्ट्रेस लोगे उतना ही ज्यादा आपको डिप्रेशन होगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो गया। Then option C, stress is positively linked with depressed. So यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, बिकॉज जितना आप स्ट्रेस को बढ़ाते जाओगे उतना ही डिप्रेस लेवल भी आपका बढ़ते जाएगा। सो स्ट्रेस और डिप्रेस में यहाँ पर कोई ऐसा रिलेशन है पॉजिटिव, मतलब एक बढ़ रहा है तो दूसरा भी बढ़ रहा है। सो, यहाँ पर आपका ऑप्शन सी जो गिवन है, this is the correct hypothesis for this example, stress is positively linked with depression. So यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। Next, When referencing other works you have cited within the text of the report you should. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आप आपका जो रिसर्च वर्क है, आपके रिसर्च वर्क में आप किसी और uh, का रिसर्चर का वर्क यूज करते हो, सो उस केस में आप क्या करते हो, समटाइम्स आपके टेक्स्ट के विद इन टेक्स्ट में ही आप क्या करते हो, रिसर्चर को साइट करते हो। तो आप किस तरीके से आपके रिपोर्ट में रिसर्चर को साइट करोगे, कौन सा मेथड यूज करोगे, हमें ये फाइंड आउट करना है। जिसको जैसा कि हमें पता है, आप रिसर्च आर्टिकल जब लिखते हो, रिसर्च आर्टिकल में और रिसर्च रिपोर्ट में आप बिब्लियोग्राफी जो कि रिसर्च आर्टिकल के एक्स्ट्रा चैप्टर्स में आता है, इसमें आप बताते हो कि आपने कौन से रिसर्चर का इंफॉर्मेशन लिया है, आप यहाँ पर पूरी डिटेल में इंफॉर्मेशन बताते हो। लेकिन हमें इस क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि ऐसा टेक्स्ट आप जब रिपोर्ट लिखते हो तो टेक्स्ट के विद इन ही उस रिसर्चर को साइट करते हो, तो उस केस में आप कौन सा मेथड यूज करोगे, हमें ये फाइंड आउट करना है। सो, उस केस में आप यूज करोगे ऑथर डेट साइटेशन मेथड। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, लेकिन आप किस तरीके से यूज करोगे तो इस डायग्राम के थ्रू आपको समझ में आ जाएगा इजीली। तो इस डायग्राम में जैसे कि एक सेंटेंस है जो कि दो रिसर्चर ने कहा था, स्मिथ एंड जॉनसन। तो पहले हम सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे ये स्टेटमेंट है उस रिसर्चर का, previous researchers have argued that the evidence is insufficient to confirm a correlation. तो ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस स्मिथ एंड जॉनसन ने दिया था, कब, डेट भी आपको मेंशन करना है 2012 एंड 2015 में। सो आप क्या करते हो, जब आप टेक्स्ट के बीच में किसी और रिसर्चर को साइट करते हो, किसी रिसर्चर का वर्क आपने यूज करा होता है तो उनको साइट करते हो टेक्स्ट के विद इन टेक्स्ट के बीच में, तो आप authors date citation method use करते हो, जिसमें आप ऑथर का नेम लिखते हो और प्रॉपर डेट भी मेंशन करते हो। देन उसी के आगे एक और एग्जाम्पल, जैसे ये सेंटेंस लिया है हमने, but new evidence suggest this consensus may may be mistaken. So ये जो सेंटेंस है, ये जो सेंटेंस है ये मैकडोनल्ड का लिया गया है, मैकडोनल्ड ऑथर है, और कब दिया था इन्होंने, 2018 में। तो आप डेट लिखते हो और ऑथर का नेम भी मेंशन करते हो, तो उसे हम कहते हैं ऑथर डेट साइटेशन मेथड। तो जब भी आप आपके जो आर्ट रिपोर्ट होती है, रिपोर्ट में टेक्स्ट के विद इन किसी और रिसर्चर को साइट करते हो, सो रिसर्चर का जब आप साइट करते हो तो उसको कौन से मेथड से आप मेंशन करोगे, ऑथर डेट साइटेशन मेथड। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। Next, plagiarism can be avoided by, इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि प्लेजरिज्म को आप किस तरीके से अवॉइड कर सकते हो। अब प्लेजरिज्म क्या होता है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। प्लेजरिज्म का मतलब होता है किसी और रिसर्चर के वर्क को अपना बताना, अपना ओन वर्क बताना, किसी और के काम को आप बोलोगे कि वो मेरा काम है, तो ये प्लेजरिज्म होता है। तो प्लेजरिज्म एक तरीके का कॉपिंग हो जाता है, किसी और के काम को अपना बताना, इसे हम कहते हैं प्लेजरिज्म। अब प्लेजरिज्म को आप किस तरीके से अवॉइड करोगे हमें ये फाइंड आउट करना है। सो ऑप्शन ए देखते हैं हम, copying the work of others accurately, मतलब क्या कर रहे हो, किसी और के काम को एक्यूरेटली सेम आप कॉपी कर ले रहे हो, तो ये तो प्लेजरिज्म ही हो गया। तो ये करने से ये तो उसको आप प्लेजरिज्म को अवॉइड नहीं कर रहे हो, प्लेजरिज्म ही परफॉर्म कर रहे हो। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन हम ऑप्शन सी देखते हैं, cut and pasting from internet. So cut और पेस्टिंग फ्रॉम इंटरनेट मतलब आप कॉपी पेस्ट कर रहे हो, सो कॉपी पेस्ट भी, ये भी आपका प्लेजरिज्म हो जाएगा। आप इंटरनेट से किसी का कंटेंट ले रहे हो, एज इट इज ले रहे हो, कट कर कर पेस्ट कर रहे हो, सो ये भी आपका प्लेजरिज्म हो जाएगा। आप यहाँ पर प्लेजरिज्म परफॉर्म कर रहे हो, सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट है। Then option D, quoting directly with revealing the source. आप क्या कर रहे हो, कोट तो कर रहे हो, मतलब आप जैसा मान लीजिए किसी और रिसर्चर का कंटेंट आपने यूज करा है, उसके आगे आप कोट कर रहे हो, मतलब कोटेशन मार्क्स लगा रहे हो, लेकिन आप उनका नेम मेंशन नहीं कर रहे हो, सो ये भी आपका आप प्लेजरिज्म ही इधर परफॉर्म कर रहे हो। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B, paraphrasing the author's text in your own word. तो ये आपका, आप इस तरीके से प्लेजरिज्म को अवॉइड कर सकते हो। मतलब आप क्या कर रहे हो, किसी और ऑथर का आपने टेक्स्ट लिया, उसको एनालाइज करा, उसको देखा और आपने क्या करा, उसको ओन वर्ड में आपको बताया, ओन वर्ड में आपने लिखा, डिस्क्राइब करा। सो इस तरीके से आप प्लेजरिज्म को अवॉइड कर सकते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, paraphrasing the author's text in your own words. Next, The mean of a distribution 14 and standard deviation is 5. What is the value of coefficient of variation? इस क्वेश्चन में हमें मीन की वैल्यू गिवन है 14 एंड स्टैंडर्ड डिविएशन गिवन है 5 और हमें फाइंड आउट करना है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। तो जो जो हमें गिवन है पहले हम वो लिख लेते हैं। आपको गिवन है मीन, uh, मीन जिसे हम म्यू से डिनोट करते हैं, मीन को हम एवरेज भी कहते हैं। एवरेज वैल्यू आपको गिवन है 14। उस तरीके से स्टैंडर्ड डिविएशन जिसे हम सिग्मा से डिनोट करते हैं, स्टैंडर्ड डिविएशन की वैल्यू आपको गिवन है 5। अब हमें coefficient of variation find out करना है तो हम सीवी लिख लेते हैं। तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन का फॉर्मूला होता है सिग्मा जिसे हम स्टैंडर्ड डिविएशन कहते हैं अपॉन म्यू जो होता है आपका मीन। अब सिग्मा, सिग्मा की वैल्यू है आपकी यहाँ पर 5 अपॉन म्यू की वैल्यू है 14। 5 अपॉन 14 अगर आप करते हो तो आपको आंसर मिल जाएगा 0.357।
अब zero point three five, uh, zero point three five seven ये तो हमारा आंसर आ रहा है, लेकिन आप देख रहे हो ऑप्शन में आपको परसेंटेज में वैल्यूज गिवन है। सो परसेंटेज में इन्होंने आपको कन्वर्जन में आंसर गिवन करा है। सो अगर आप zero point three five seven इसका कन्वर्जन देखते हो तो इसका कन्वर्जन कुछ इस तरीके से होता है, thirty five point seven into one upon hundred, thirty seven point five into one upon hundred अगर आप करते हो तो आपको यही आंसर मिल जाता है। तो देखा जाए तो इन्होंने कैसा आपको आंसर बना कर दिया है। अगर आपका आंसर टू आता तो उन्होंने आपको ऑप्शन में ऐसा दिया होता है फोर अपॉन टू, तो फोर अपॉन टू का आंसर भी टू होता है। ओके, और आपका आंसर अगर टू आता है तो आपका ऑप्शन में होता है फोर अपॉन टू, तो फोर अपॉन टू भी टू वन ज़ा टू, टू टू फोर, तो फोर ही, टू ही आपका आंसर होता। तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर इन्होंने कन्वर्जन फॉर्म में आपको आंसर प्रोवाइड करा है। तो अगर आप zero point three five seven, thirty five point seven into hundred करते हो तो उसका आंसर आता है आपका zero point three five seven. तो इस केस में आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी थर्टी फाइव पॉइंट सेवन। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Next, which one of the following is true about the descriptive research? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है अबाउट डिस्क्रिप्टिव रिसर्च। अब डिस्क्रिप्टिव रिसर्च क्या होती है आपको पहले तो ये पता होना चाहिए। डिस्क्रिप्टिव रिसर्च वो रिसर्च होती है जिसमें आपके पास ऑलरेडी फेनोमेना अवेलेबल होता है, ऑलरेडी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, बस उसी इंफॉर्मेशन का यूज कर कर आप उस इंफॉर्मेशन को एज इट इज डिस्क्राइब करते हो। और आपको ये भी पॉइंट याद रखना है कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप किसी प्रेजेंट फेनोमेना को डिस्क्राइब करते हो, जो करंट अफेयर्स होते हैं उनको आप डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में डिस्क्राइब करते हो। अब वन बाय वन हम ऑप्शंस देखते हैं, उस तरीके से आपको डिस्क्रिप्टिव रिसर्च और अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगी। So option A, research carried out to using questionnaires and survey. तो जैसे कि मैंने बताया कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप ऑलरेडी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में आप कोई डेटा कलेक्ट नहीं करते हो। सो क्वेश्चनेयर्स और सर्वे रिसर्च तब यूज करते हैं जब उनको डेटा कलेक्ट करना होता है। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, it is not true about descriptive research. Then option B, researcher has control over the variables. So descriptive research में रिसर्चर का, का वेरिएबल्स पर कोई कंट्रोल नहीं होता है। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C, study is only observation and data collection. So descriptive research में क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है तो कोई रिसर्चर डेटा कलेक्ट नहीं करता है डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में, ना ही कोई ऑब्जर्वेशन होते हैं। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा।
Then option D, study is used to assess the states of affairs for a particular object. So यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, बिकॉज डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, जैसे कि मैंने आपको यही बताया इस पॉइंट में कि डिस्क्रिप्टिव रिसर्च क्या होता है, जिसमें हम प्रेजेंट फेनोमेना को डिस्क्राइब करते हैं। उसी तरीके से डिस्क्रिप्टिव रिसर्च यूज करा जाता है कोई करंट अफेयर्स को, कोई करंट अफेयर, कोई पर्टिकुलर टॉपिक है उसका करंट अफेयर, जैसे मान लीजिए कि बिजनेस है, बिजनेस कैसे रन हो रहा है, शेयर मार्केट क्या था, और आ, किसी कंट्री है उसका इकोनॉमिक स्टेटस क्या है। सो ये सारी चीजें जो करंट अफेयर्स जो प्रेजेंट में चल रहे हैं उनको डिस्क्रिप्टिव रिसर्च डिस्क्राइब करता है और उसी के लिए हम डिस्क्रिप्टिव रिसर्च यूज करते हैं। जो प्रेजेंट में चीजें चलती है, जो करंट अफेयर्स होते हैं, उनको डिस्क्राइब करने के लिए हम डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का यूज करते हैं। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, study is used to assess the states of affairs for particular object. It is true about descriptive research. Next, what may not be considered as a good research objective if, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि इन ऑप्शंस में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जिसको आप कंसिडर नहीं करोगे कि वह एक गुड रिसर्च ऑब्जेक्टिव है। अब रिसर्च ऑब्जेक्टिव क्या होता है, क्या आप बताते हो आप आपके रिसर्च को किस तरीके से करने वाले हो, आप उस रिसर्च का एम बताते हो, गोल्स बताते हो कि उस रिसर्च में क्या क्या होगा, आप क्या क्या करने वाले हो, कैसे उस रिसर्च को आप सॉल्व करोगे, किस तरीके से आपकी रिसर्च होनी चाहिए, ये सारा आप बताते हो। अब आपके रिसर्च ऑब्जेक्टिव क्या क्या नहीं होने चाहिए वो हम वन बाय वन ऑप्शन देखते हैं। Option A, presented briefly and concisely. Yes, आप आपके जो रिसर्च में रिसर्च ऑब्जेक्टिव है उसको एक ब्रीफली और कंसाइजली मतलब एक शॉर्ट में बताते हो कि इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हो गए। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट है। Then option B, presented logically, मतलब आप किस तरीके से प्रेजेंट करते हो कि वो लॉजिकली, मतलब उसके पीछे कुछ ना कुछ रीजन होने चाहिए, तो उसका रीजन बताते हो कि आप जो भी रिसर्च कर रहे हो क्या उससे सोसाइटी के लिए वो जो उसके रिजल्ट आएंगे कि वो बेनिफिशियल है या फिर नहीं। जैसे आपको ये ड्रग है, किसी आ, किसी डिसीज के अगेंस्ट आप ड्रग बना रहे हो, सो वो सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल होगा, सो उसका रीजन बताते हो आप क्यों आप वो रिसर्च क्यों कर रहे हो। सो ये भी आपका ऑप्शन बी भी करेक्ट है। It is correct about your और it is a good research objective. That's why आपका ऑप्शन ए और बी दोनों भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C, restrictions in the use of action verbs, मतलब आपके आपको जो रिसर्च में आपको लिमिटेड ही, रिस्ट्रिक्शन का मतलब होता है लिमिटेड, आपको बहुत कम एक्शन वर्ब्स का यूज करना होता है। ऐसा नहीं होता है क्योंकि आप आपकी जो रिसर्च होती है उसमें एक्शन वर्ब ज्यादातर यूज करते हो। जैसे एक्शन वर्ब्स क्या हो सकते हैं, डिस्क्राइब, समराइज, और कंपेयर, आप कंपैरिजन करते हो वेरिएबल्स के बीच में, प्लान और स्कोर्स। तो ये सारी चीजें जो होते हैं ये आपके एक्शन रिसोर्स एक्शन वर्ब्स में आते हैं। जैसे आप डिस्क्राइब का यूज कैसे करोगे कि research describes relation between income and spend, आप कितना कमा रहे हो, आप कितना स्पेंड कर रहे हो। उसी तरीके से समराइज को किस तरीके से आप यूज करोगे, research summarizes relation between water and plant growth. Research को आप समराइज करोगे, बताते हो कि वो उनका रिलेशन कैसा है प्लांट और वाटर ग्रोथ के बीच में। तो इस तरीके से आप बताते हो। जैसे कंपैरिजन, आपको कोई दो चीज़ों के बीच में कंपेयर करना है, आप ये कंपेयर कर रहे हो जो पर्सन ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं उनके लंग्स पर ज़्यादा इफेक्ट होता है। तो यहाँ पर आप एक्शन वर्ब्स का रिसर्च में ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हो, आपको लिमिटेड एक्शन वर्ब आप यूज़ नहीं करते हो। सो ये आपका ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, restrictions in the use of action verbs. Next, research design strategy encompasses all the components below except. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आपका जो रिसर्च डिजाइन होती है, रिसर्च डिजाइन में कौन सा ऑप्शन आप उसको फॉलो नहीं करते हो और रिसर्च डिजाइन में आप क्या डिसाइड नहीं करते हो, हमें ये फाइंड आउट करना है। कौन सा कंपोनेंट आपके रिसर्च डिजाइन में इन्वॉल्व नहीं होता है, हमें ये फाइंड आउट करना है। रिसर्च डिजाइन क्या होती है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। रिसर्च डिजाइन जिसको हम ब्लू प्रिंट भी कहते हैं, तो रिसर्च डिजाइन जो होती है आपकी, इसमें आप प्लानिंग करते हो कि आप किस तरीके से आपकी रिसर्च परफॉर्म करोगे, कौन से मेथड्स यूज करोगे, क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने वाले हो आपकी रिसर्च में, सारा कुछ आपके रिसर्च डिजाइन में आप प्लान कर लेते हो। सो उसे हम कहते हैं रिसर्च डिजाइन। अब इस क्वेश्चन में हमें ये देखना है कि रिसर्च डिजाइन में कौन सा कंपोनेंट इन्वॉल्व नहीं होगा। सो वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। Option A data collection design. So आपके रिसर्च डिजाइन में आप डेटा कलेक्शन डिजाइन ये भी आप डिसाइड कर लेते हो कि आप किस तरीके से डेटा को कलेक्ट करोगे, किस मेथड से आप डेटा को कलेक्ट करोगे, क्या आप क्वेश्चनेयर्स के थ्रू आपका डेटा कलेक्ट करोगे या फिर आप इंटरव्यू परफॉर्म कर कर या फिर आप सर्वेस के थ्रू आप किस तरीके से डेटा कलेक्ट करने वाले हो, कहाँ से करने वाले हो, ये सारा आप, आप रिसर्च डिजाइन में आप बताते हो। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा, ये तो मेन कंपोनेंट होता है रिसर्च डिजाइन का। Then option B sampling design, तो आप ये भी बताते हो आप किस तरीके से सैंपल्स को कलेक्ट करने वाले हो, आप कौन से जगह से आप सैंपल्स को कलेक्ट करने वाले हो, कौन से मेथड से आप सैंपल्स को कलेक्ट करने वाले, कितने मेंबर्स आप सेलेक्ट करने वाले हो, जैसे कौन सा मेथड आप यूज करोगे, प्रोबेबिलिटी, नॉन प्रोबेबिलिटी, आप रैंडमली आपके पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सेलेक्ट करोगे या फिर अपने जजमेंट जजमेंट और कन्वीनियंस की बेसिस पर से कैसे सैंपल सेलेक्ट करने वाले आप यहाँ पर आप रिसर्च डिजाइन में ये सारा बताते हो आपका सैम्पलिंग डिजाइन। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट है। Then option C instrument development. Instrument development ये भी आप बताते हो आपके रिसर्च डिजाइन में आप किस तरीके से इंस्ट्रूमेंट डेवलप करोगे। मतलब इंस्ट्रूमेंट डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है, आप ज्यादा टेस्टिंग करते हो यहाँ पर, आप आपके जो स्टडी उसकी वैलिडिटी देखते हो, आप उसकी रिलायबिलिटी देखते हो।
आप बार बार टेस्ट परफॉर्म करके आप देखोगे कि आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं वो एक्यूरेट आ रहे हैं या फिर नहीं, कि आप जो भी आप रिसर्च यूज कर रहे हो, जो भी आपने टेस्ट किया है, आप यहाँ पर बेसिकली टेस्ट परफॉर्म करते हैं, आपकी रिसर्च की वैलिडिटी देखते हो और रिलायबिलिटी देखते हो। देन आप ये भी प्लान करते हो कि आप कुछ टेस्ट प्लान करते हो, फिर आप ये, ये भी बताते हो कि आप पायलट स्टडी, पायलट टेस्ट कर <coughs> सॉरी पायलट टेस्ट टेस्ट कंडक्ट करवाने वाले हो, जिससे आप स्मॉल स्केल पर पहले स्टडी परफॉर्म कर कर देखोगे कि वो सक्सेसफुल हो रही है या फिर नहीं, फिर उसको लार्ज स्केल पर करोगे। तो ये सारा सब कुछ इंस्ट्रूमेंट डेवलपमेंट आप बताते हो। सो इंस्ट्रूमेंट डेवलपमेंट बेसिकली आप बताते हो आप किस तरीके से टेस्ट करने वाले हो आपके रिजल्ट्स को, वैलिडिटी, रिलायबिलिटी आपके रिसर्च की। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये भी मेन कंपोनेंट है आपके रिसर्च डिजाइन में, आप इसको भी डिसाइड करते हो। Then option D data analysis. Data analysis जिसको हम ऑब्जर्वेशंस भी कहते हैं, मतलब आपने डेटा कलेक्ट कर लिया, डेटा कलेक्ट करने के बाद आपको जो भी डेटा से इंफॉर्मेशन मिल रही है आप उसको एनालाइज करोगे, आप उसको ऑब्जर्व करोगे। सो आप पहले से तो नहीं बता सकते ना आप किस तरीके से ऑब्जर्व करोगे, आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या होगा, ये तो आपको डेटा, डेटा मिलने के बाद ही पता चलेगा कि आपको किस तरीके से एनालाइज करना है। तो रिसर्च डिजाइन में आप ये नहीं बताते हो कि आप किस तरीके से डेटा को एनालाइज करोगे। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, data analysis. Next, If you file provisional specification, the complete specification is required to be filled within. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि अगर आप कोई प्रोविजनल स्पेसिफिकेशन फाइल दे रहे हो कोई एजेंसी को, तो उसको कंप्लीट करने के लिए आपको कितना टाइम लगता है, कितने ड्यूरेशन में आपको उसको सबमिट करना होता है। सो इस ये क्वेश्चन एक टेक्निकल क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का मीनिंग ये हो जाएगा जैसे कि आप कोई मान लीजिए अगर आप कोई न्यू, न्यू ड्रग है, कोई न्यू ड्रग आपने बनाया है किसी डिजीज के अगेंस्ट, और कोई न्यू फॉर्मूला है आप बनाया अपने किसी किसी फॉर्मूला आपने बनाया है, किसी कोई न्यू ड्रग बनाया है किसी डिसीज के अगेंस्ट, तो आप एक एजेंसी को जाके पहले पेटेंट दे देते हो कि मैं ये डिसीज मैं ये डिसीज के अगेंस्ट ड्रग मैंने बनाया है, तो वो एजेंसी आपको इतना टाइम देती है कि उतने टाइम में आपका आपका वर्क, आपका जो भी है एक फाइल सबमिट करना होता है। सो वो आपको सबमिट करना होता है विद इन ट्वेल्व मंथ। ट्वेल्व मंथ्स के अंदर अंदर आपको ट्वेल्व मंथ के बाद आपको सबमिट ही करना होता है आपकी प्रोविजनल स्पेसिफिकेशन फाइल को। दैट्स वाई आपका यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B twelve months. And thank you for watching this video. I hope this lecture is helpful for you all and good luck with your preparations.